गाइस देखिए ये क्वेश्चन क्या है कि x square minus y square बराबर छः, यहाँ है एक्स वाई बराबर चार, तो एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है। दोस्तों हम आपको बता दें कि इस क्वेश्चन को बनाने में 90% लोग जो है कि इसको फेल है। ठीक है दोस्तों, तो हम आपको बता दें कि ये वीडियो को आप पूरा पूरा देखिएगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि एक्स और वाई का मान कितना है। देखिए ये क्या कहा कि x square minus y square बराबर क्या है, सिक्स, एक्स इंटू वाई बराबर कितना है, फोर। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें कि वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके और सब्सक्राइब कर लेंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, इसको बनाने के लिए हम एक सूत्र का प्रयोग करेंगे। ठीक है, जो शॉर्टकट में बना रहे हैं इसको, और देखिए काफ़ी आसान तरीका में भी बनाएंगे। देखिए यहाँ क्या है, माइनस है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, x square plus y square. देखिए दोस्तों, तो इसका एक सूत्र बनाया गया है, क्या है कि x square minus y square का होल स्क्वायर है। ठीक है, और इसके बाद क्या है, plus four x square y square. ठीक, इस तरीका से ये क्वेश्चन है, सूत्र हो गया दोस्तों। अब देखिए इसको क्या करना है, हमको यहीं पर इसको ऐसे बैठा लेते हैं। ठीक है, अब देखिए x square minus y square का मान कितना है दोस्तों हमको पता, तो सिक्स पता है, यहाँ पर सिक्स का ऐसे स्क्वायर लिख लेंगे। दोस्तों फिर से बता दें कि अगर हमारे चैनल पर अगर पहली बार है और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके और सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए क्या है यहाँ, अब चार एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है, तो चार, और देखिए यहाँ एक्स वाई का वैल्यू कितना पता हमको है, तो चार पता है, यहाँ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, तो इसको क्या कर लेंगे दोस्तों, चार का ऐसे होल स्क्वायर हम लिख लेंगे। ठीक है, जब इसको ऐसे लिख लेंगे, इसके बाद क्या लिखना पड़ेगा हमको, देखिए छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा, छत्तीस प्लस, अब यहाँ चार गुने चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, तो सोलह हो जाएगा। अब इसके बाद हम देखेंगे यहाँ कि ऐसे छत्तीस अब प्लस, इसके बाद दोस्तों इसको जब गुना करेंगे, इसको जब गुना करेंगे तो कितना पता हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। अब इसको जोड़ लेंगे दोस्तों तो एक सौ हो जाएगा, और एक सौ का वर्गमूल कितना होगा, तो दस होगा। आपको हम दोस्तों अगर आप बताना अगर हम चाहें तो आपको बता दें कि देखिए हमको मुख्य रूप से पता क्या क्या हो गया, देखिए x square minus y square बराबर हमको कितना पता था, तो सिक्स पता था। अब इसके बाद हम आपको बता दें कि x square plus y square का मान हमको कितना पता हो गया, तो इसमें हमको पता हो गया क्या, दस पता हो गया। X square plus y square का मान कितना हो गया, दस पता। अब दोस्तों इसको क्या करेंगे हम, इसको जोड़ लेते हैं। तो देखिए प्लस माइनस में वाई है दोस्तों, ये कट जाएगा, ठीक है, बचेगा क्या, इसको जोड़ेंगे तो यहाँ हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर अब बराबर, इसको जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद हम बता दें कि ये दो से कट जाएगा दोस्तों तो ये आठ मरतबा में कट जाएगा, मतलब एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो गया आठ। तो x बराबर दोस्तों कितना हो गया रूट आठ। इसको हम कितना लिख सकते हैं, टू रूट टू लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए एक्स स्क्वायर बराबर हमको इतना पता हो गया और x बराबर कितना पता हो गया, इतना पता हो गया। X बराबर क्या हो गया, टू रूट टू पता हो गया। अब इसके बाद क्या करना है दोस्तों कि देखिए ये एक तरीका से समीकरण वन था और ये समीकरण टू था, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए एक्स स्क्वायर का मान तो हमको पता हो गया, तो क्या करेंगे समीकरण एक में हम मान रख देते हैं, ठीक है, समीकरण एक में। तो इसको क्या लिखना पड़ेगा, X square minus Y square. दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है और समझ में आ रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके और सब्सक्राइब करेंगे। देखिए एक्स स्क्वायर का मान कितना है आठ, तो यहाँ रख देंगे दोस्तों आठ माइनस वाई स्क्वायर बराबर कितना होगा छः। अब इसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ लिखेंगे वाई स्क्वायर बराबर क्या होगा छः, ये प्लस में दोस्तों इधर आएगा माइनस में। अब क्या होगा माइनस वाई स्क्वायर बराबर क्या होगा, घटाएंगे तो दो हो जाएगा। अब इसको दोस्तों माइनस से माइनस कट कर दिए, तो अब यहाँ पर क्या हो गया हमको कि y बराबर इसको रूट में टू। तो दोस्तों आपको बता दें कि x का वैल्यू हमको टू रूट टू पता चल गया और y का वैल्यू हमको रूट टू पता चल गया। तो दोस्तों फिर से बता दें कि ये वीडियो जब तक देखिए दोस्तों जब तक कि आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ जाता है।